हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? आई होप कि बेहतर हो गए। और बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर थियरी स्टार्ट कीजिए इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की। तो चलो इलेवेंथ का स्टार्ट करते हैं और उसमें हम स्टार्ट करते हैं वेक्टर, ठीक ना। देखो मैं 10 साल से कोचिंग इंडस्ट्री में पढ़ा रहा हूँ और हमारे पढ़ाए हुए बच्चे IIT Delhi, IIT Mumbai, F M, F M C Pune, AIIMS सब में पढ़ रहे हैं, ठीक ना। यूट्यूब का क्या प्रॉब्लम है, यूट्यूब में बहुत ही लिमिटेड कंटेंट लोग देते हैं, बाकी पेड के लिए रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है। तो जो मैं कंटेंट पढ़ा रहा हूँ वो वही कंटेंट है जिसे अंडर हंड्रेड रैंक आता है, वो कंटेंट ही दूसरा यार, समझ रहे हो। वो कंटेंट, वो टिप्स एंड ट्रिक्स, वो दूसरे कंटेंट होते हैं जिनसे अच्छी रैंक होती है और जिसे सिलेक्शन होता है, ठीक है। और मैं ये चाह रहा हूँ कि वो जो कंटेंट है वो मैं यूट्यूब पे फ्री कर दूँ। चलो देखते हैं मैं कितना सफल होता हूँ, वो तो बच्चे बताएंगे, ऑडियंस बताएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। बट जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उतना मोर देन सफिशियंट है, बहुत ही ज़्यादा है। बट उसका प्रॉपर नोट्स बना लो और सिक्वेंस वाइज उसको अच्छे से टाइम टाइम टू पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ठीक है। कोई दिक्कत है तो कमेंट करो। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले वेक्टर स्टार्ट करते हैं। देखो वेक्टर क्या होता है, और उससे पहले तो हम उसको बाद में बात करेंगे प्यारे बच्चों। पहले सबसे पहले हम बात करते हैं scalar. तो इस लेक्चर में हम आपके दो कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, एक scalar और एक vector. Scalar क्या चीज़ होती है, scalar quantity क्या होती है और vector quantity. Quantity क्या होती है, क्वांटिटी वह होती है जो इसको हम physics में पढ़ते हैं यार। अब किसको physics में पढ़ते हैं हम, तो physics में फिजिकल चीज़ों की स्टडी करते हैं जो नेचर में इवेंट हो रहा है, जैसे लाइट है, सन है, आ, सन, आ, सन का रोटेशन, अर्थ का रोटेशन, ये सारी चीज़ें यार, साउंड है, डिस्टेंस है, स्पीड है, वेलोसिटी है, ये इन सब के बारे में पढ़ेंगे, फिजिकल क्वांटिटी के बारे में पढ़ेंगे। तो कौन सी क्वांटिटी है जो physics में नहीं पढ़ते हैं यार, जैसे, जैसे भूत हो गया, ठीक है, भूत हो गया, गॉड, भूताइन, इमोशंस, हमें कितना प्यार है, कितना आ, कम है, ज़्यादा है, दर्द है, इमोशंस, ये सारी बातें जो है नॉनसेंस बातें हैं और ये एक फर्जीवाड़ा है, ये कोई बाबा बताएगा। तो इस टाइप की चीज़ें हम physics में नहीं पढ़ते हैं। बात समझ में आए? तो बात करते हैं scalar quantity और vector quantity. तो कुछ ऐसी क्वांटिटी है जो प्योर नंबर, जो प्योर नंबर मतलब आप जानते हो one two three four five, ये सब क्या होते हैं, प्योर नंबर। तो प्योर जो नंबर होते हैं उनसे काम चल जाता है बिना किसी डायरेक्शन को बताए हुए। जैसे तुम्हारा कोई रिश्तेदार आता है, ठीक है, और अगर वो रेलवे स्टेशन पे खड़ा है, तुम उसको ये बोलो कि भाई मेरा घर रेलवे स्टेशन से, ये रेलवे स्टेशन है, मेरा घर रेलवे स्टेशन से दस किलोमीटर की दूरी पे है, तुम आ जाओ। तो क्या वो रिश्तेदार या रिलेटिव तुम्हारे घर आ जाएगा? वो पागल हो जाएगा, क्योंकि वो कहेगा यार रेलवे स्टेशन से दस किलोमीटर एक सर्कल बनेगा, समझे। अगर ये रेलवे स्टेशन है यहाँ पे, तो रेलवे स्टेशन से दस किलोमीटर एक सर्कल बनेगा और वो क्या हो जाएगा, वो इनफाइनाइट पॉसिबिलिटी हो जाएगी, तो बहुत डिफिकल्ट है। लेकिन अगर वही रिश्तेदार बोलता है कि मेरा घर रेलवे स्टेशन से 10 किलोमीटर ईस्ट में है, समझ रहे हो, तो वो बड़े आराम से चला जाएगा। तो देखो यहाँ क्या हुआ, एक बिना डायरेक्शन के और एक डायरेक्शन के, ठीक है। तो ऐसी क्वांटिटी जो प्योर नंबर से काम चल जाएगा और एक ऐसी क्वांटिटी है जो डायरेक्शन के साथ ज़रूरत है, तो जिसमें डायरेक्शन की हमें ज़रूरत है उसको हम बोलेंगे इधर वेक्टर, और जो प्योर नंबर काम चल जाए उसको प्यारे बच्चों बोलेंगे हम scalar, ठीक है। फॉर एग्जांपल scalar क्या चीज़ होती है, scalar एक ऐसी क्वांटिटी होती है विच है ओनली मैग्नीट्यूड। अब what is the meaning of magnitude, magnitude मतलब होता है प्योर नंबर, ठीक है ना। Pure number, pure number like one two three four five, इस तरह से प्योर नंबर जो होते हैं उनको हम बोलते हैं आ, जो है प्योर मैग्नीट्यूड, और उनको हमें किसी डायरेक्शन से लेना देना नहीं है, डायरेक्शन हो नहीं हो, आगे अभी पढ़ाऊंगा, कभी कभी scalar में डायरेक्शन होता भी है, हो भी सकता है, ठीक है। तो चलो अभी समझते हैं कि स्पीड कैसे एक scalar quantity है, ठीक है। मास हुआ, जैसे मास है, अब देखो मास तुम अगर दो, ये सारे scalar quantity है, इनको डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है। अब इसको थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं, बहुत सारे बच्चों को नहीं समझ में आता है। जैसे स्पीड है, मान लो तुम डॉक्टर बन गए, आईआईटी एडवांस क्रैक कर लिए, आईआईटी एडवांस, और ये तुम्हारी बीएमडब्ल्यू है, ठीक है। तो ये तुम्हारी बीएमडब्ल्यू है, इसमें तुम बैठे हो और तुम्हारी गर्लफ्रेंड या वाइफ बैठी है, लेकिन तुम यहाँ से ऑब्वियसली अपनी ही बैठा होगे, तो यहाँ से ये 100 किलोमीटर पर आवर से तुम मूड में हो, 100 किलोमीटर पर आवर से ड्राइविंग कर रहे हो, ठीक है। तो 100 किलोमीटर पर आवर से ड्राइविंग कर रहे हो, अब तुम यार यहाँ से ईस्ट में जा रहे थे, अचानक से तुम अगर 90 डिग्री टर्न ले लो, ठीक है, तो तुम अभी भी तुम्हारा स्पीडोमीटर 100 ही दिखा रहा है, तो तुम अगर इसे कर्व पाथ पे जाते हो तो ये, ये 100 थोड़ी चेंज होगा यार, ठीक है। तुम्हारी डायरेक्शन बदलने से, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ में जाने से, ऐसे गाड़ी मोड़ने से तुम्हारी स्पीडोमीटर की जो रीडिंग है वो थोड़ी चेंज हो जाएगी। तो स्पीड क्या है, स्पीड जो है scalar quantity है, ये डायरेक्शन से बदल ही नहीं रही है। अगर ये वेक्टर होती तो डायरेक्शन से बदल जाता। उसी तरह से मान लो टेम्परेचर है, ठीक है, जिस रूम में तुम हो, ऑब्वियसली तुम रूम में ही पढ़ाई कर रहे होगे, तो जिस रूम में होगे तुम, ठीक है, ये तुम्हारा घर है, जिस रूम में बैठे होगे उस रूम के किसी भी पॉइंट पे चले जाओ। जैसे मैं अपने रूम में हूँ तो रूम के ऊपर चले जाऊँ, नीचे चले जाऊँ, किसी भी पॉइंट पे चले जाऊँ, तो हर पॉइंट पे जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर, ठीक है, टेम्परेचर, रूम का टेम्परेचर ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस के आसपास लगभग लगभग ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस मिलेगा, मान लो, मान लो, ठीक है। तो मान लो ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, तो हर पॉइंट पे ट्वेंटी फाइव, इसे टेम्परेचर को डायरेक्शन से नहीं है कि इधर चले गए तो तीस मिल गया, इधर चले गए तो पच्चीस मिल गया, इधर चले गए, तो प्यारे बच्चों जो टेम्परेचर है वो एक scalar quantity है, समझ रहे हो ना। जो भी चीज़ मैं पढ़ाऊंगा उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, आपके दिमाग में परमानेंट बैठ जाएगा, ठीक है। मास, मास को एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे scalar है, कैसे इसे किसी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है, कैसे एक प्योर नंबर है। जैसे मान लो तुम्हारी मम्मी बोलती है, ठीक है, कि बेटा बाजार जाओ और दस किलो, दस किलो जो है राइस या कुछ भी राइस, आ, जो है चावल लेके आओ, ठीक है, चावल दस के जी लेके आओ। तो तुम अब ये दस के जी जो चावल है तुम लाला राम की दुकान से लेके आओ, ठीक है, कालू के दुकान से लेके आओ, तुम किसी भी दुकान के से लेके आओ, किसी भी डायरेक्शन में जाओ, आओ जाओ, ये दस के जी तो अगर तुम ला रहे हो, अगर लोग ईमानदार हैं तो कभी-कभी क्या होता है, एक दुकानदार कम तोलेगा, दूसरा कम और तोलेगा, दूसरा और भी चोर है। तो मान लो सभी लोग दस के जी देते हैं, तो तुम किसी के भी दुकान से लाओ, ये दस के जी ही मिलेगा तुम्हें, और वो किसी भी डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं है। तुम मस्ती करके आओ, ठीक है, किसी भी पाथ से आओ। तो मास क्या है, mass is a scalar quantity, its value does not depend upon direction यार। अगर डायरेक्शन पे डिपेंड करता तो मास चेंज हो जाता, ठीक है। एक्सप्लेन करते हैं सबसे डाउटेबल चीज इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चों को होता है कि इलेक्ट्रिक करंट में सर डायरेक्शन भी है, पढ़े होगे नाइन ट्वेल्थ में, जब तुम बैटरी से कनेक्ट करते हो प्लस माइनस, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा होगा, टेंथ में आप पढ़ाई किए होगे, और ये प्लस माइनस, ये वी वोल्ट की बैटरी, ये प्लस है और ये माइनस है वी वोल्ट के, तो करंट हमेशा प्लस से माइनस की तरफ फ्लो होती है, ऐसे तुम पढ़े होगे। तो करंट में मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है, लेकिन करंट के साथ दिक्कत क्या है कि डायरेक्शन करंट का फिक्स है, ऑलवेज प्लस से माइनस की साइड है, ठीक है। तो करंट जो है, अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक एक्सपेरिमेंट से तुम्हें समझाता हूँ कि कैसे करंट एक scalar quantity है, ठीक है। एक वायर लेते हैं, एक वायर लेते हैं, इसमें करंट फ्लो कराते हैं। मान लो मैंने वन एम्पियर करंट फ्लो आया, फ्लो कराया, इसका नाम देते हैं I one, और ये पॉइंट पी पर मिल रही है। और ये दूसरा जो है यहाँ से दूसरा करंट आई टू यहाँ पे टू एम्पियर मिल रही है, ठीक है, और यहाँ से आई टू, मतलब जब मैं वायर यहाँ से जोड़ूंगा तो यहाँ से जो नेट करंट आई जाएगी वो जाएगी I one plus I two, वो I one plus I two मतलब यहाँ one plus three, one plus यहाँ से चलो इस one plus two, one plus two यहाँ से थ्री एम्पियर करंट मुझे मिलेगी। पता है अगर ये थ्री एम्पियर एड हो रही है तो ये जो बचपन से जो मैथमेटिक्स पढ़ते आ रहे हैं बच्चों, जिसको हम scalar एल्जेब्रा बोलते हैं, उस बेसिस पे एड हो रहा है। बात आ रही समझ में यार? अगर ये वेक्टर होता तो दो में से एक घट जाता और एक यहाँ पे रिजल्टेंट एक मिलता, और अगर मान लो ये दो नहीं होता, ए ये आई टू वन एम्पियर होता, ठीक है, तो यहाँ पे जो पॉइंट पी पे है नेट करंट ज़ीरो मिलती, लेकिन अगर ये वन एम्पियर होता, वन एम्पियर होता तो ये one plus one equal to two ampere मिल रहा है, तो ये मिल रहा है ना, तो ये थोड़ी मिल रहा है। तो करंट क्या है, करंट जो है वो वेक्टर के नियम को फॉलो नहीं कर रही है, डायरेक्शन है बट वो वेक्टर के नियम को फॉलो नहीं कर रही है। वेक्टर के कुछ अपने रूल होते हैं, अभी आगे पढ़ाऊंगा, और कुछ एल्जेब्रा होता है, ठीक है, तो उसके नियम को फॉलो करना पड़ता है। तो करंट तो scalar हो गई ना यार, समझ रहे हैं? तो ये कोई दिक्कत होगा तो बताना, ठीक है। अब चलो थोड़ा सा, ये तो बहुत बेसिक बातें हो गई, कुछ अच्छी बातें सीखते हैं कि अपने ये scalar के बारे में कुछ और भी अच्छी अच्छी बातें हम लोग सीखते हैं। पहली बात ये सीखते हैं कि जो any quantity which unified direction is treated as scalar. अब देखो ये अच्छी बात है, ठीक है, नोट करके लिख लेना, ये पूरे कंटेंट तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा, ये बहुत मेहनत से हम इसको तैयार किए प्यारे बच्चों। यूनिफाइड डायरेक्शन क्या होता है, देखो यूनिफाइड डायरेक्शन मतलब होता है, यहाँ पे यूनिफाइड डायरेक्शन मतलब होता है फिक्स्ड डायरेक्शन, ठीक है ना, फिक्स्ड डायरेक्शन मतलब ऐसी क्वांटिटी जिसकी डायरेक्शन फिक्स हो, ठीक है, ऑलवेज क्या हो, ऑलवेज फिक्स हो physics में, वो चेंज ही नहीं होती है। ऐसी क्वांटिटी को जनरली हम लोग क्या करते हैं, scalar ट्रीट करते हैं, ठीक है, क्योंकि scalar ट्रीट करते हैं क्योंकि वो वेक्टर के नियम को फॉलो नहीं करती है, ठीक है, law of vector algebra, addition subtraction, ये सारी चीज़ें। फॉर एग्जाम्पल प्रेशर, तो प्रेशर जो होता है, अब प्रेशर आप पढ़े होगे, प्रेशर इज इक्वल टू होता है force acting per unit area, ठीक है ना। अगर कोई अपने पास एरिया है, ये एरिया है और इस पर मैं फोर्स लगाता हूँ, इस पर मैं फोर्स लगाता हूँ, ठीक है, तो ये फोर्स जो है इस एरिया के परपेंडिकुलर लगेगा। ये एरिया, ये जो एरिया है इस एरिया के हमेशा परपेंडिकुलर लगता है ये pressure, that's why the pressure is a scalar quantity. Electric current की डायरेक्शन क्या होती है, ठीक है, फिक्स डायरेक्शन है। तो इलेक्ट्रिक करंट की यहाँ पे तुम देखोगे इलेक्ट्रिक करंट, तो जो इलेक्ट्रिक करंट है उसकी डायरेक्शन हमेशा प्लस से माइनस की side, current always flow from plus to plus terminal से निकलेगी, प्लस टर्मिनल से निकलेगी बैटरी के और निगेटिव टर्मिनल को जाएगी। तो करंट क्या है, एक scalar quantity. सरफेस टेंशन की डायरेक्शन हमेशा फिक्स होती है, आगे पढ़ोगे तुम परेशान मत होना। Surface tension always act tangential to surface, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बना बता रहा हूँ, अभी जानने की जरूरत नहीं है, बट ये जान लो कि इनकी डायरेक्शन हमेशा फिक्स होती है physics में, उनको हम जनरली scalar ट्रीट करते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। चलो तीसरा पॉइंट है इंपॉर्टेंट scalar के बारे में, scalar quantity में भी निगेटिव, ठीक है। देखो scalar की जो scalar quantity है, scalar quantity.
वो scalar quantity निगेटिव भी हो सकती है, ठीक है ना, और पॉजिटिव भी हो सकती है, समझ में आया। और अगर कोई scalar है जिसकी वैल्यू scalar quantity में भी निगेटिव, तो चार्ज है, इलेक्ट्रिक करंट है, पोटेंशियल एनर्जी है, तो निगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, और scalar, किसी scalar की वैल्यू ज़ीरो भी पॉसिबल है, समझ में आया। जैसे करंट है तो करंट की वैल्यू समझ में आया, कहीं पे चार्ज है तो चार्ज पॉजिटिव और निगेटिव और जीरो तीनों होता है, ठीक है। वर्क है, वर्क पॉजिटिव निगेटिव जीरो तीनों होता है। तो पोटेंशियल एनर्जी, तो पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड करता है पॉजिटिव निगेटिव जीरो। तो इस तरह से scalar की तीनों वैल्यू पॉसिबल है, पॉजिटिव निगेटिव और जीरो। चलो scalar quantity में है, अभी हम डिस्कस किए कि scalar quantity के पास डायरेक्शन हो सकता है, मे हैव डायरेक्शन। देखो ऑलवेज डायरेक्शन नहीं होगा, ठीक है, ऑलवेज डायरेक्शन नहीं होगा, बट scalar के पास डायरेक्शन हो सकता है और वो डायरेक्शन फिक्स है, like electric pressure, sorry pressure, electric current और सरफेस टेंशन, ठीक है ना। तो ये पॉइंट सारा scalar के बारे में अच्छे से नोट कर लेना, ठीक है ना। देखो अब एक इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात, ठीक है ना, जो लेंथ है, लेंथ है वो scalar quantity है, length is a scalar quantity. किसी से भी पूछोगे कि length is a scalar quantity, पर अगर उसी इंसान से पूछो कि क्या लेंथ ऑलवेज scalar है, तो ये बात मेरे हिसाब से सही नहीं है। लेंथ का एक छोटा सा, ये लेंथ है, एक वायर है, और इस, इसका एक बहुत ही छोटा पार्ट डिफरेंशियल एलिमेंट है। डिफरेंशियल एलिमेंट कितना छोटा, टेंड टू जीरो। तो ये जो डिफरेंशियल एलिमेंट है ये यार बहुत ही छोटा लिए, बहुत छोटा, बहुत छोटा लेंथ, इतना छोटा कि वो टेन टू जीरो है। तो जो बहुत छोटा लेंथ लिए हो तो उस वो एक लगभग लगभग वो सीधा होगा और उसको ये हम वेक्टर ऑलवेज ट्रीट करते हैं। तो स्मॉल लेंथ जो डीएल होता है वो ऑलवेज वेक्टर होता है। उसी तरह से कोई एरिया ले लो, जैसे हमने एरिया लिया तो एरिया scalar है कि वेक्टर है, जाके आ, मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ रहा हूँ, इस पे पीएचडी करना, लेकिन अगर एस सी वर्मा की बात मानोगे तो एरिया जो है वो scalar quantity है। तो अगर एरिया scalar quantity है तो यहाँ से छोटी छोटा सा अगर एलिमेंट लो एरिया का, छोटा एलिमेंट, ठीक है, तो छोटा एलिमेंट एरिया लोगे जो कि डीए होगा किसी सरफेस का, तो ये ऑलवेज वेक्टर होगा। बात समझ में आया? Small area is always vector. अब ये सब कंटेंट जो है तुम्हें जो है अब किसी नोटबुक में ऐसे तुम देखना, किसी भी नोटबुक में देखना जनरली नहीं मिलेगा, ठीक है। स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, अभी आगे तुम्हें पढ़ाऊंगा ज़्यादा डिटेल में कि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो डी थीटा है वो उसकी जो छोटी वैल्यू होती है वो ऑलवेज वेक्टर होती है, बट लार्जर वैल्यू वेक्टर नहीं होती है। क्यों नहीं होती है वेक्टर? क्योंकि वो वेक्टर के नियम को फॉलो नहीं करती है। वेक्टर के कुछ रूल होते हैं, बार बार ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना।
चलो अब यहाँ से हम scalar के बारे में सारे पॉइंट लिख लेना, रिवाइज कर लेना। फिर से मैं एक बार समराइज कर देता हूँ। scalar कुछ है नहीं यार ज़्यादा, scalar एक प्योर नंबर क्वांटिटी है जिसे डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है, और बहुत सारी बातें हम इसमें जाने, प्रॉपर तरीके से इसको नोट्स बना लेना, ठीक है। और बात करते हैं वेक्टर का। अब ऐसी दूसरे साइड ऐसी क्वांटिटी है बच्चों जो डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी उसको यार, अगर तुम्हें उसमें डायरेक्शन नहीं ऐड करोगे तो अपने आप में वो अधूरी अधूरी सी फीलिंग आएगी। बात समझ में आया? तो अधूरी फीलिंग सही नहीं है ना, फीलिंग पूरी आनी चाहिए। कैसे सर एक्सप्लेन करो? देखो अब जैसे आ, तुम यहाँ पर एक बॉक्स है, ठीक है, यहाँ पर एक बॉक्स है और मैं बोलता हूँ तुमको, यहाँ पर तुम खड़े हो और तुम कुछ सोच रहे हो, कुछ ना कुछ तो हमेशा ही सोचते हैं बच्चे। तो मैंने तुम्हें ये काम दिया, एक काम दिया, तुम बेरोजगार आदमी हो, तो मैंने तुम्हें एक काम दिया प्यारे बच्चे कि तुम्हारा एक काम है, ये जो बॉक्स साइड में ये रखा हुआ है, इस बॉक्स पे, ये जो बॉक्स है, इस बॉक्स पे तुमको 10 न्यूटन का फोर्स लगाना है, ठीक है, 10 न्यूटन का फोर्स लगाना, ये मैंने तुम्हें काम दिया, ठीक है। किसने दिया? नवनीत सर ने तुमको काम दिया। तो तुम क्या होगे, कंफ्यूज हो जाओगे, तुम मन ही मन मेरे को कुछ ना कुछ बोलोगे। हाँ सामने तो नहीं बोल सकते, सामने बोलोगे तो वो तुम्हें भी सही नहीं लगेगा, हमें भी नहीं सही लगेगा। तो तुम बोलोगे 10, मैं बोला कि तुम्हें 10 न्यूटन, प्यारे बच्चों इस 10 न्यूटन से इस, इस बॉक्स को धक्का दो, पुश करो, धक्का दो। तो तुम क्या होगे, कंफ्यूज हो जाओगे, सोचने लगोगे कि यार सर बोल दिए कि 10 न्यूटन का मैं धक्का दूं, मैं इस बॉक्स को किधर करूं, मतलब मैं आगे घुसकाऊं कि पीछे घुसकाऊं 10 न्यूटन का, ऊपर ले जाऊं, नीचे ले जाऊं, या इधर लेफ्ट ले जाऊं, राइट ले जाऊं, किधर ले जाऊं यार। एक बॉक्स रखा हुआ है, सिर्फ मैंने तुम्हें बताया 10 न्यूटन फोर्स लगाओ, तो तुम किधर लगाओगे, यू आर कंफ्यूज्ड, तुम हो गए कंफ्यूज, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब मैंने 10 न्यूटन बोला तो तुम्हें ये पता ही नहीं है किधर फोर्स लगाना है। बात समझ में आई? तो ये इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है। लेकिन अगर मैं तुम्हें ऐसे बोलता हूं कि 10 न्यूटन का फोर्स लगाओ प्लस 10 न्यूटन का फोर्स लगाओ प्लस तुम एक काम करो, हाँ इसको राइट साइड 10 न्यूटन का फोर्स लगाओ, राइट साइड ले जाओ, ठीक है, क्योंकि 10 न्यूटन, सिर्फ 10 न्यूटन का बात करोगे फोर्स लगाने की, there are a lot of possibility, लेकिन 10 newton right side is more precise statement कि हाँ क्लियर है, 10 न्यूटन राइट साइड फोर्स लगा दिए, ठीक है। तो फोर्स यहाँ पे क्या है, एक vector quantity है जिसको हमें डायरेक्शन की जरूरत है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल लो, अगर कहाँ पे कैसे हमें डायरेक्शन की ज़रूरत है और क्यों हम वेक्टर मानते हैं और क्यों हमें ज़रूरत पड़ी, यहाँ से मैं समझा देता हूँ। जैसे एक रूम है, तुम्हारा घर है, और इस घर में अपने पास तीन दरवाजे हैं, बाहर जाने के लिए तीन दरवाजे हैं, एक यहाँ है, एक इधर है, ये तीन दरवाजे हैं तुम्हारे रूम में, क्लासरूम में मेरा, मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ और यहाँ पे तुम खड़े हो। अब मैं बोलता हूँ ये दरवाज़ा है ओपन यहाँ से है और ये भी यहाँ से ओपन है, मेरी बातों को बड़े ध्यान से समझा करो, ठीक ना, और ये ओपन है, तो तीन दरवाजे। अब तुमको मैं बोलता हूँ कि इस रूम से बाहर चले जाओ, ठीक है, तो तुम क्या होगे, कंफ्यूज हो जाओगे, समझे क्यों? क्योंकि बाहर जाने के लिए तो तीन रास्ते हैं रूम से, एक ये दरवाज़ा है, एक दूसरा है, एक वो है, और तुम बीच में खड़े हो। तुमको क्या इन्फॉर्मेशन मिला, सर ने क्या बोला कि रूम क्लास से बाहर चले जाओ। तो भैया क्लास से बाहर जाओ तो तुम क्वेश्चन करोगे ना कि मैं क्लास के कौन से दरवाजे से बाहर जाऊं सर, दरवाजे तीन लगे हैं। बात समझ में आई? तो यहाँ पे जो तुम, तुम जिधर जाओगे तो डिस्प्लेसमेंट एक vector quantity है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाओगे, ठीक है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन फोर्स मतलब मजबूर किया जा रहा है कि दरवाजे से बाहर जाओ, एक पर्टिकुलर डोर से जाओगे, ऐसा नहीं कि एक साथ तीनों के साथ चले जाओ। तो ऐसी क्वांटिटी जहाँ हमें डायरेक्शन की ज़रूरत है, अरे यार डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, तुम लड़ाई करने गए हो इंडिया पाकिस्तान का, ठीक है, बम गिरा रहे हो, तुम्हें डायरेक्शन के बारे में पता ही नहीं है, इंडिया वालों के ऊपर ही गिरा दिए, मारना था पाकिस्तान को, तुम इधर ही आके सारी चीज़ जो है नीट एंड क्लीन कर दिए। बात समझ में आया? तो direction is very important in physics. तो ऐसी क्वांटिटी जिसके पास न्यूमेरिकल वैल्यू तो है, दस न्यूटन न्यूमेरिकल वैल्यू है, दस न्यूटन न्यूमेरिकल वैल्यू है, और प्लस जो डायरेक्शन बता रहा है, राइट साइड जो डायरेक्शन बताया जा रहा है वो है प्यारे बच्चों डायरेक्शन। तो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है। तो quantity, quantity which है मैग्नीट्यूड होना जरूरी है, डायरेक्शन होना जरूरी है, और तीसरा सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात प्यारे बच्चों, follow the law of vector algebra या एडिशन। एडिशन वेक्टर के कुछ नियम है, ये तीन बात होना जरूरी है वेक्टर में। कौन कौन? मैग्नीट्यूड, नंबर होना जरूरी है, ठीक है, डायरेक्शन होना जरूरी है, तो सबसे बड़ी जरूरी, ठीक है, वेक्टर के नियम को फॉलो करना। उस नियम में से एक नियम है लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन। तो लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन अगर फॉलो करते हैं तो ऐसी क्वांटिटी को हम वेक्टर बोलते हैं। जैसे तुम जब तुम छोटे बच्चे थे नाइन टेंथ में, तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले, इस वाले, अ, प्रॉपर्टी, इस वाले मतलब टॉप, तो बच्चों इस वाले, अ, नोट, हाँ, तो बच्चों इस वाले पॉइंट को देखो, ठीक है। इस पॉइंट में क्या है कि अगर एक, अ, मैग्नीट्यूड है, डायरेक्शन है, plus follow the law of vector algebra, that must be vector. मतलब वेक्टर एल्जेब्रा मतलब मेरा मतलब ए सेट ऑफ रूल्स है बच्चों, ठीक है, जिसमें a set of rule algebra का डिफाइन है यहाँ से। और अगर यहाँ से तुम देखोगे तो यहाँ से एडिशन लॉ भी फॉलो कर दोगे तभी भी ये तीनों चीज़ है किसी क्वांटिटी के पास, ये तीनों रहना मैंडेटरी है, तो वो मस्ट बी वेक्टर। बात आ रही है समझ में, ठीक है। लेकिन अगर डायरेक्शन है और मैग्नीट्यूड है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वेक्टर होगा। अगर डायरेक्शन है और मैग्नीट्यूड है तो वेक्टर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। बात समझ में आए? और अगर डायरेक्शन नहीं है तो वेक्टर तो कभी होगा ही नहीं। बात समझ में आए ये तीनों? तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था और ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो अब ये चेंज करते हैं कि एक वेक्टर कब बदलता है, a vector when is change, ठीक है। देखो अभी आपको आगे पढ़ाऊंगा, एक वेक्टर को हम लोग एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। ये अपना प्यारा सा वेक्टर है, ये एरो इसका डायरेक्शन रिप्रेजेंट करता है और इसका लेंथ, इसको नाम देता हूं मैं वेक्टर ए। अभी आगे रिप्रेजेंटेशन बताऊंगा। अगर ये वेक्टर है जो कि हॉरिजेंटल से कुछ थीटा मान लो थर्टी डिग्री पर है, ठीक है, थीटा थर्टी डिग्री पे है। अब तुम आए, ठीक है, तुम आए वेक्टर ए को 90 डिग्री पे कर दिए हॉरिजेंटल से, ठीक है, और ये डायरेक्शन बदल दिए तुम, ठीक है, वेक्टर को ऐसे लिख दिए जो कि थीटा 90 कर दिए। तो अब ये जो वेक्टर ए है वो ये वाला वेक्टर नहीं रहा, ठीक है, ये नया वेक्टर बन गया, इसको मैं वेक्टर बी बोल देता हूँ, क्योंकि एक वेक्टर कब चेंज होता है बच्चों, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक वेक्टर का, एक वेक्टर के पास दो चीज़ होती है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। तो एक वेक्टर तब चेंज होता है जब उसकी डायरेक्शन मैं बदल दूं, किसी तरह से उसकी मैग्नीट्यूड बदल दूं, या फिर मैं दोनों बदल दूं। तो इस केस में अगर तुम इसको घुमा दिए हो, रोटेट कर दिए हो, तो तुम्हें डायरेक्शन बदल गया पर तुम्हारा लेंथ वही है, तो वेक्टर यहाँ चेंज हो गया। तो इस नया वेक्टर को मैं वेक्टर बी बोलूंगा, it is not equal to vector A, ठीक है ना, अभी आगे पढ़ाऊंगा, इक्वल हो गए, ठीक है, और मैग्नीट्यूड बदल जाए। अब एक बंदा आया इस वेक्टर को जो कि हॉरिजेंटल से थर्टी डिग्री पे था, लेकिन उसने हॉरिजेंटल से थर्टी डिग्री पे ही बनाया, पर इसको छोटू कर दिया, छोटू कर दिया। ये दस मीटर का था लेंथ, ये दस मीटर का था और ये तीन मीटर का बना दिया, ठीक है, तो तीन मीटर का बना दिया, ये एंगल हॉरिजेंटल से अभी भी सेम है। तो ये वेक्टर क्या भैया, वेक्टर हो गया चेंज, ठीक है, ये वेक्टर मैग्नीट्यूड बदल दिया ना, वेक्टर हो गया चेंज। अब एक तीसरा, अब एक तीसरा बंदा आया जो कि इसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों बदल दिया। मान लो ये वेक्टर, वेक्टर को हॉरिजेंटल से ऐसे बना दिया, ठीक है ना, ये आ, कर दिया इसको सेवेंटी मीटर, लेंथ कर दिया और हॉरिजेंटल से एंगल 120 कर दिया, ठीक है। तो अब ये नया, ये वाला जो vector, this vector and this vector is not same vector, तो ये नया वेक्टर जनरेट हुआ और इसको मैं वेक्टर सी बोलता हूँ। बात समझ में आया? तो एक वेक्टर कब चेंज होता है? जब उसकी मैग्नीट्यूड बदल दूं, मैं डायरेक्शन बदल दूं या दोनों बदल दूं तो वेक्टर बदल जाएगा। मज़ा आ गया होगा। अब बात करते हैं कि वेक्टर को मैं physics में रिप्रेजेंट कैसे करूंगा। तो देखो वेक्टर में, वेक्टर को जो physics में रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है वो हम एक लोग एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। एक सिंपल सा एरो बनाएंगे, ठीक है। चाहूँ तो मैं यहाँ से इंसर्ट कर सकता हूँ, बट चलो मैं अपने हाथ से बना देता हूँ। ये मैं एरो बनाया और इस ए, इस एरो का ये वाला जो ये जहाँ से एरो स्टार्ट होगा, ठीक है, इसको मैं बोलता हूँ टेल। टेल टेल वह पॉइंट है जहाँ से वेक्टर स्टार्ट होगा। और ये डॉट डॉट वाली लाइन इस लाइन के सीधी लाइन के अलोंग वेक्टर लग रहा है, तो ये इसको मैं हेड बोलूँगा। ये ये क्या दिखाएगा? ये दिखाएगा डायरेक्शन, ठीक है, वेक्टर किधर, वेक्टर के पास डायरेक्शन क्या है, ठीक है। और ये जो इसकी लेंथ है, इसकी लेंथ किसी भी स्केल या पैरामीटर पे इसकी जो लेंथ है प्यारे बच्चों, ये जो लेंथ एल है और ये लेंथ रिप्रेजेंट करेगा इसका मैग्नीट्यूड, तो ये रिप्रेजेंट करेगा मैग्नीट्यूड और ये रिप्रेजेंट हेड रिप्रेजेंट करेगा डायरेक्शन, ठीक है। तो ये रहा, इसको हम बोलते हैं ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन। क्या बोलते हैं? वेक्टर की जो रिप्रेजेंटेशन है इसको हम बोलते हैं जियोमेट्रिक, जियोमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन। तो इस तरह से मैं वेक्टर को रिप्रेजेंट करता हूँ ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन बाय ये एरो, ठीक है ना, बाय एन एरो। तो एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। दूसरा रिप्रेजेंटेशन है एल्जेब्रिक रिप्रेजेंटेशन, एल्जेब्रिक रिप्रेजेंटेशन। तो अगर तुम देखोगे एल्जेब्रिक रिप्रेजेंटेशन में मैं वेक्टर को सिर्फ एल्जेब्रा के किसी लेटर से रिप्रेजेंट करता हूँ, मतलब ए वेक्टर ए या कैपिटल ले लो या स्मॉल ले लो, ठीक है। तो इस तरह से अगर कहीं पे लिखा हुआ है बी, तो मैं बोलूँगा कि बी इज ए वेक्टर, ठीक है ना, बी इज ए वेक्टर जिसके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है, plus follow the law of vector algebra. लेकिन अगर यहाँ पे बी मॉड लगा देते हो, बी मॉड लगा देते हो तो डायरेक्शन गायब हो जाता है और ये एक scalar हो गया, ठीक है। ये इसको हम बोलते हैं magnitude of vector, magnitude of vector, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर मतलब इसमें डायरेक्शन है ही नहीं भाई मेरे भाई, ठीक है ना।
ले, लेकिन आ, समझ रहे हो ना, इसके पास मैग्नीट्यूड नाम की चीज़ है। जैसे ही मॉड लगाओगे, दो डंडा लगाओगे, वैसे ही वो वेक्टर जो है वो scalar बन जाएगा। लेकिन बी केयरफुल, ये, ये जो वेक्टर ये है ऐसे लिखा है और ये ऐसे लिखा है, ठीक है, और एक ऐसे लिखा है, इन तीनों में डिफरेंस है। ये तो ये, ये तो समझ में आ रहा होगा आपको, ये कंप्लीट वेक्टर है, ये वेक्टर का मैग्नीट्यूड है, ए scalar है, लेकिन ए भी scalar है, ठीक है। समझना इस बात को कि जो बी मॉड है वो भी scalar है, ए भी scalar है, लेकिन जो बी मॉड है, बी मॉड है और ये बी है, ये दोनों scalar है, लेकिन इन दोनों scalar में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि ये जो scalar है वो कभी वेक्टर, ऐसे इधर समझ लो, ये जो बी मॉड है ये मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर, ऐसे हम समझ लो। कभी अच्छे क्वेश्चन करोगे तो डिफरेंस इसमें पता चल जाएगा। जैसे ऐसे समझ लो, एक कहानी समझाता हूँ कि एक आदमी मान लो पुलिस डिपार्टमेंट में है, आईपीएस है, और चलो मान लो करप्शन का आरोप लगा, कुछ भी हुआ और वो घर बैठ गया, ठीक है। तो अब वो मोहल्ले वालों को क्या बताएगा कि मैं जो है कभी आईपीएस भी था, समझ रहे हो, वो नॉर्मल आदमी नहीं है, कभी कभी जो है वो आईपीएस भी था, लेकिन आज वो कॉमन आदमी हुआ ना, बात समझ में आया। तो उसी तरह से जो ये बी है, बी मॉड है, वो किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड है। ये बी बोलेगा कभी मैं वेक्टर भी था, आज scalar हुआ हूँ, मॉड लगा है, बात आ रही समझ में। लेकिन ये कभी नहीं बोल सकता कि मैं कभी फ्यूचर में पास्ट में वेक्टर था, मैं पहले भी scalar था, अभी भी scalar हूँ, मैं पहले भी गधा था, आज भी गधा हूँ। ये क्या बोलेगा, मैं पहले घोड़ा था, आज गधा हुआ हूँ। बात समझ में आ गया। तो ये सारी चीज़ें, वैसे घोड़ा गधा की बात नहीं करते हैं आजकल के टीचर, वैसे तो मैं कभी बात नहीं करता हूँ, बट चलो कभी कभी हंसी मजाक में बात कर लेते हैं, ठीक है ना। ये वर्ड सही नहीं होते हैं आई I T JEE के प्रिपरेशन की जर्नी में। एक नया चीज़ इसमें बताते हैं बच्चों, वेक्टर एंगल। वेक्टर एंगल जाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेक्टर एंगल क्या होता है? Angle between the two vector head to head या tail to tail is called vector angle. देखो अगर रिप्रेजेंटेशन सीख गए तो एक मैं वेक्टर बनाता हूँ वेक्टर ए, और यहाँ से मैं बनाता हूँ वेक्टर बी, ठीक है। तो इस पॉइंट पर, ये जो पॉइंट है, ये, ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट का अगर तुम लोकेशन देखोगे, ये पॉइंट यहाँ पे, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर ए का हेड और बी का टेल मिले हैं, मतलब ये वाला जो एंगल है वो वेक्टर एंगल नहीं है, not vector angle, not vector angle, ये वेक्टर एंगल नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक का हेड और दूसरे का टेल मिला। वेक्टर एंगल का क्या डेफिनेशन है? Angle between head to head and tail to tail, और छोटा वाला। तो मैं एक काम करता हूँ, या तो मैं ए को आगे बढ़ा दूँ या बी को पीछे बढ़ा दूँ। तो अगर मैं यहाँ पे ये पहले ए ऐसे था, अब मैं ए को आगे बढ़ा दिया, मैं ए को आगे बढ़ा दिया और ये बी अपना जा ही रहा था इधर, ठीक है। तो अगर तुम अब इसको अच्छे से देखोगे तो ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पर पहले जो है दोनों का टेल मिल रहा है, तो ये एक एंगल यहाँ ए क्रिएट हुआ बड़ा वाला और एक छोटा वाला एंगल ये, तो ये जो थीटा है वो वेक्टर एंगल है, theta is a vector angle, vector angle, angle between head to head या tail to tail is called vector angle, ठीक है। या दूसरा तरीका ये है यहाँ वेक्टर एंगल निकालने का कि ए को मैं वैसे ही रहने दूँ, ए को मैं वैसे ही रहने दूँ और बी को मैं पीछे शिफ्ट कर दूँ। प्यारे बच्चों, अगर मैं बी को पीछे शिफ्ट कर दिया तो भी, भी यहाँ पे देख रहे हो, ये ये यहाँ आगे पीछे कर सकते हो, वेक्टर को कहीं भी रख सकते हो। तो ये जो angle theta head to head, theta is a vector angle, theta is vector angle, मतलब दोनों का हेड और दोनों का टेल मिलेगा और जो छोटा एंगल बनेगा, ये एक बड़ा एंगल बना है, ये वेक्टर एंगल नहीं है, जो छोटा एंगल बनेगा उसको मैं वेक्टर एंगल बोलूँगा। बात समझ में आया? तो ये सारी चीज़ें हमें वेक्टर के बारे में जानना चाहिए। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि हम वेक्टर को कहीं भी शिफ्ट कर सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट नोट करके लिख लो कि अगर कोई वेक्टर है, एनी क्वांटिटी, अगर मैं वेक्टर है, ये वाली वेक्टर है जो कि वेक्टर ए है, तो अब मैं इसको स्पेस में कहीं भी रख सकता हूँ अगर ये फ्री वेक्टर है, ठीक है। तो इसको मैं स्पेस में ज़रूरत के हिसाब से मैं पैर कहीं भी शिफ्ट कर सकता हूँ। मैं इसको आगे रख सकता हूँ, मैं इसको साइड में बना सकता हूँ, इसको मैं ऊपर बना सकता हूँ, इसको मैं इधर बना सकता हूँ, इसको मैं स्क्रीन से बाहर ले सकता हूँ, अंदर ले सकता हूँ। कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक ना, अदरवाइज वेक्टर बदल जाएगा। तो एक वेक्टर को हम ज़रूरत के हिसाब से, ये ज़रूरत वेक्टर है, इसको ज़रूरत के हिसाब से ऊपर नीचे साइड में फ्री वेक्टर है, मैं कहीं भी शिफ्ट कर सकता हूँ। कंडीशन ये है कि डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड बदलना नहीं चाहिए। तो आज के लेक्चर में हमने बहुत सारी बातें वेक्टर और स्केलर के बारे में की। आपका एक काम है कि प्रॉपर तरीके से मेरी बोली हुई बातों को अपने नोट अपने वर्ड में लिखना, तभी जाके तुम कुछ सीख पाओगे और कुछ कर पाओगे। तो अपना बहुत ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो। तो जब लेक्चर बहुत बड़ा हो जाएगा तो यूट्यूब पे सर्च करना वेक्टर बाय नवनीत सर या वेक्टर बाय Jps Classes, जो मेरे चैनल का नाम है। Thank you, bye bye, take care.